हेलो बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं class 8 science का चैप्टर नंबर 14। और चैप्टर क्या है? Chemical effects of electric current. तो electric current के बारे में तो तुम जानते ही हो, हम लोग रोज़ electricity का यूज़ करते हैं, लेकिन यहाँ थोड़ा सा अलग चीज़ हम लोग को पढ़ना है और वो पढ़ना है कि जो electric current होता है उसकी क्या-क्या केमिकल इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। पूरा डिटेल में पढ़ा पढ़ेंगे हम लोग, जो कि class 8 तक हम लोगों को पढ़ना है। और भाई लोग यहाँ पर हम लोग NCERT को पढ़ने वाले हैं, तो NCERT से जो भी क्वेश्चंस बनते जाएंगे ना, हर एक लाइन से वो सारे क्वेश्चंस को हम लोग पढ़ते जाएंगे और उसका आंसर भी देखते जाएंगे। तो चलो देखते हैं। Your elders might have cautioned you against touching an electrical appliance with wet hands. तो बच्चा लोग, बहुत तुम्हारे घरों में बहुत सारे ऐसे अप्लायंसेज हैं जो कि electricity से चलते हैं, जैसे कि तुम्हारा फ्रिज हो गया, कूलर हो गया, ठीक इसी तरीके से तुम्हारा आयरन हो गया। तो बहुत सारे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज, मतलब जो इलेक्ट्रिक से चलने वाले युक्तियां हैं, उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज हैं। तो तुम्हारे एल्डर्स तुम्हें बोलते हैं, जैसे कि मम्मी पापा दादा दादी तुम्हें सिखाते होंगे कि बच्चे, जैसे कि कूलर है तुम्हारे घर में लगा हुआ, तो बोलेंगे इसको गीले हाथों से तुम्हें नहीं छूना चाहिए कूलर को। क्यों? क्योंकि गीले हाथों से छूने पर तुम्हें electricity का झटका लग सकता है, इसलिए वे मना करते हैं, ठीक है। But do you know why it is dangerous to touch an electric electrical appliance with wet hands? लेकिन तुम्हें क्या पता है कि भाई गीले हाथों से टच करने से क्यों मना करते हैं? क्योंकि बच्चा लोग गीले हाथों में करंट फ्लो कर सकता है और तुम्हें electricity का झटका लग सकता है। ये तो बात हुई गीले हाथों की, लेकिन एक बात याद रखना कि यदि ओपन वायर है, खुला तार है, नंगी तार है, तो उसको गीले हाथों से भी नहीं टच करना और सूखे हाथों से भी मत टच करना। ऐसा नहीं कि सूखे हाथों से जाकर के टच कर दिया कोई ओपन वायर को, तो वहाँ भी बहुत हेवी करंट का झटका लगेगा, जो कि बच्चे में मैंने महसूस किया है, मुझे किसी ने नहीं बताया था, मैं जाकर के टच किया था, बहुत भयंकर झटका लगा था। तो ये सब बातें बचपन से ही सिखाई जाती है बच्चा लोग। आजकल तो तुम एकदम एक्सपर्ट हो गए हो, मोबाइल चला रहे हो, टैब चला रहे हो, तुम्हें क्या टेंशन है, तुम्हें तो सब पता ही होगा। लेकिन फिर भी यहाँ सारी चीज़ों को पढ़ाया गया है, इसलिए इसको अच्छे से समझते जाओ। तो यहाँ से यदि क्वेश्चन पूछा कि इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को कैसे टच नहीं करना चाहिए, तो आंसर है वेट हैंड्स से हमें टच नहीं करना चाहिए, भींगे हुए हाथों से हमें छूना नहीं चाहिए।
We have learned earlier that materials which allows electric current to pass through them are called as conductors or are good conductors of electricity. यहाँ से क्वेश्चंस तुम्हें डायरेक्ट पूछेगा, what are conductors of electricity, और या फिर क्वेश्चन पूछेगा what are good conductors of electricity. तो तुम्हें क्या बोलना है, देखो वैसे मटेरियल्स, वैसे पदार्थ जिससे हो करके electric current का फ्लो होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, गुड कंडक्टर ऑफ electricity. जैसे तुम देख सकते हो तुम्हारे घर में जो वायर लगा हुआ है वो या तो कॉपर का लगा हुआ है या तो एल्यूमिनियम का लगा हुआ है। तो ये जो कॉपर है, एल्यूमिनियम है, ये सारे क्या होते हैं, electricity के गुड कंडक्टर होते हैं, मतलब उससे होकर के electric current का फ्लो होता है। ठीक है, तो तुम्हें आंसर क्या करना है, यहाँ देखो, यहाँ पर आंसर लिखा हुआ है एकदम, यहाँ देखो the, the materials which allow the electric current to pass through them. देख लिया आंसर क्या है। तो तुम्हें याद क्या करना है, याद बस इतना करना है, अलाउ वर्ड याद करना होगा। देखो अलाउ वर्ड याद रहेगा तो तुम इसके आंसर को अपने आप से लिख सकते हो। तो अलाउ किस चीज़ को अलाउ करता है, electric current को अलाउ करता है। बच्चा लोग किसको अलाउ करेगा, electric current को। कौन अलाउ करेगा, कोई भी मटेरियल जो electric current को अलाउ करेगा उससे पास थ्रू, उससे पास होने के लिए, उससे जाने के लिए, उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं गुड कंडक्टर ऑफ electricity. तो देखो क्वेश्चन आंसर तो समझना भी है लेकिन याद भी तो करना है क्योंकि एग्जाम में लिखना है। तो कुछ वर्ड्स तुमको याद रखना होगा, जिसमें जैसे इसमें अलाउ वर्ड याद रखना होगा, टू पास थ्रू वर्ड याद रखना होगा, तो तुम इसके आंसर को आसानी से कर सकते हो। अरे भाई तो सर जरा ये बता दीजिए पुअर कंडक्टर ऑफ electricity क्या है। तो ये भी ऐसे ही बस इसमें नॉट लगा देना है, which do not, which do not. तो वे सारे मटेरियल्स जो electric current को उससे पास होने के लिए अलाउ नहीं करते हैं, विच डू नॉट अलाउ, तो उसे ही क्या कहते हैं, पुअर कंडक्टर्स ऑफ electricity कहते हैं। जैसे प्लास्टिक हो गया, रबर हो गया, लकड़ी हो गया, ये सब क्या है, पुअर कंडक्टर ऑफ electricity है। तो देखा तुमने दो क्वेश्चंस यहाँ से आ गया। यहाँ पर एक और क्वेश्चन पूछ सकता है, write down the difference between good conductor of electricity and bad conductor of electricity, तो उसका भी आंसर कर सकते हो। तो सर इसका जो डेफिनेशन है उसको कैसे याद करें? अरे बच्चा लोग कुछ नहीं, यदि तुम्हें कंडक्टर ऑफ electricity याद है तो यहाँ देखो, यहाँ पर एक थोड़ा सा वर्ड जोड़ना है, विच डू नॉट, बस डू नॉट जोड़ देना।
बस तुम्हारा आंसर होगा, हो गया। The materials which do not allow electric current to pass through them are called poor conductors of electricity. देखा, ऐसे ही पढ़ा जाता है बच्चों की, एकदम फटाफट फटाफट आंसर भी करते जाओ। We made a tester to test whether a particular material allows the electric current to pass through it or not. अब देखो यहाँ से पूछेगा कि एक टेस्टर को बनाइए, तो टेस्टर को कैसे बनाएंगे? टेस्टर मतलब क्या होता है? जो टेस्ट करे, ठीक है, टेस्ट करे कि किसी चीज़ से electricity प्रवाह हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक वायर हम लोग लगा दिए हैं। ये वायर किस चीज़ का है जल्दी बता दो। कॉपर वायर है या एल्युमिनियम वायर भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ भी एक वायर हम लोग लगाए हैं, यहाँ भी एक वायर लगाए हैं, और ये देखो एक सेल है, तुम देख सकते हो यहाँ पर क्या है बच्चा लोग, एक सेल है। सेल कहते हैं इसको, बैटरी नहीं कहते हैं, समझ गए। अब बैटरी किसे कहते हैं? तो जब दो सेल या दो से अधिक सेल को आपस में ऐसे जोड़ दोगे तो इसको फिर बैटरी हम लोग कहेंगे, लेकिन हर एक को हम लोग क्या बोलते हैं? सेल। ये बात याद रखना, बहुत अच्छे। तो तुम तो इसको बहुत बार खेल चुके होगे, इससे गेम टाइप से तुमने खेला होगा। तो यहाँ पर बल्ब लगाएंगे, आज के ज़माने में एलईडी बल्ब का यूज़ होता है। तो तुम देखोगे कि यहाँ पर ये देखो, यहाँ पर मैं दिखा दे रहा हूँ, यदि यहाँ पर ये देखो, यदि ये वायर को डायरेक्ट जोड़ देंगे तो डायरेक्ट जोड़ देंगे तो बल्ब क्या होने लगेगा, ग्लो करने लगेगा। तो यहाँ पर हम लोग बोलते हैं कि ये जो सर्किट है वो क्या हो जाएगा, सर्किट कंप्लीट हो गया। क्या हो गया? तो जब सर्किट कंप्लीट हो जाता है तो ये बल्ब क्या हो जाता है बच्चों, ग्लो करने लगता है। याद रखना ये सेल अच्छा होना चाहिए, ये खराब सेल नहीं होना चाहिए, तो बात तुम्हारे दिमाग में है ना। तो यानी कि ये पूरा एक सर्किट होना चाहिए, इस सर्किट से होके बच्चा लोग इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है, और इलेक्ट्रॉन के फ्लो के द्वारा यहाँ पर क्या होता है, चार्ज का फ्लो होता है। और जब चार्ज का फ्लो होगा तो यहाँ पर electricity का प्रवाह होता है, यानी कि इसमें electricity प्रवाहित होने लगेगा, बहने लगेगा, और electricity का फ्लो होगा तो तुम्हारा बल्ब ग्लो करने लगेगा। समझ गए? अब देखो, लेकिन यदि तुम यहाँ से सर्किट को तोड़ दो, यहाँ ब्रेक कर दो सर्किट को, मतलब ये तार को हटा दो, तो यदि ये तार को हटा दिया जाए, यदि तार को हटा दिया जाए बच्चा लोग, तो फिर यहाँ पर ये सर्किट क्या हो गया, इनकम्प्लीट हो जाएगा और बल्ब ग्लो नहीं करेगा। समझ गए? जैसे देखो यहाँ पर एक तार का छोर है और यहाँ पर एक तार का छोर है और ये अलग-अलग है, तो क्या बल्ब ग्लो करेगा? नहीं करेगा सर, क्योंकि ये सर्किट कंप्लीट होना चाहिए। मतलब एक यहाँ से तार कंप्लीट यहाँ तक आना चाहिए और यहाँ से तार कंप्लीट यहाँ तक आना चाहिए, तभी यहाँ पर electricity का फ्लो होगा। समझ गए?
तो अब यहाँ पर इनके बीच में हम एक लकड़ी को लगा दें, किस चीज़ को लगा दें बच्चा लोग, लकड़ी को लगा दें, तो क्या यहाँ पर electricity का फ्लो होगा? तो आंसर है नहीं, ये बल्ब ग्लो नहीं करेगा। इसका आंसर दो क्यों? क्योंकि इस लकड़ी से होकर के इलेक्ट्रॉन का प्रवाह या फिर बोलेंगे कि चार्ज का प्रवाह नहीं हो रहा है, जिस कारण से ये जो सर्किट है वो कंप्लीट नहीं होगा और यहाँ पर ये बल्ब ग्लो नहीं करेगा। अब इस प्रकार से यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, देखो ये देखो लोहा का यूज किया गया है, तो अब तुम बताओ कि इस लोहे को यहाँ पर यूज किया गया तो क्या इस लोहे के द्वारा सर्किट कंप्लीट होगा? यस, कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि ये लोहा गुड कंडक्टर ऑफ electricity है और यहाँ पर ये सर्किट को क्या करेगा, कंप्लीट कर देगा और बल्ब ग्लो हो जाएगा। इसका मतलब इनके बीच में यदि गुड कंडक्टर्स को लगाएँगे तो ये बल्ब ग्लो करेगा और पुअर कंडक्टर्स को या बैड कंडक्टर्स को या इंसुलेटर, तीनों नाम है उसी का, उसको लगाएँगे तो electricity का फ्लो नहीं होगा। तो चलो अब हम लोग देखते हैं किस किस चीज़ से electricity का फ्लो होगा। तो यहाँ हम लोगों ने एल्युमिनियम का वायर जोड़ दिया, बोलो यस और नो, electricity फ्लो करेगा? यस सर। यहाँ पर लोहा जोड़ दिया, यस सर। यहाँ पर हम लोगों ने चांदी जोड़ दिया, यस सर। यहाँ पर हम लोगों ने कॉपर जोड़ दिया, यस सर। लेकिन यहाँ पर हम लोगों ने लकड़ी जोड़ दिया तो नहीं, लकड़ी से electricity प्रवाह नहीं होगा। ठीक इस तरीके से यहाँ से प्लास्टिक में भी नहीं, रबर में भी नहीं। क्यों? क्योंकि वो पुअर कंडक्टर ऑफ electricity होते हैं। समझ गए? इस प्रकार से हम लोग टेस्टर का यूज़ करेंगे। तो टेस्टर क्या हो गया, एक ये छोर मिल गया और अब एक छोर मिल गया। अब इस छोर को हम लोग यूज करेंगे और इसमें अलग-अलग चीज़ों को इनके बीच में रखते जाएँगे और फिर देखेंगे कि electricity का फ्लो हो रहा है या नहीं हो रहा है। अब यहाँ भी देख लो, या तुम बताओ, अब ये वायर को यहाँ प्लास्टिक वाला छोर पे लगा दिया गया इस टेस्टर को, तो अब बता दो यहाँ electricity फ्लो करेगा कि नहीं करेगा? तुम बताओ, तुम बताओ, जल्दी बताओ। नो सर, नहीं फ्लो करेगा। अच्छा क्यों नहीं करेगा? क्योंकि ये पुअर कंडक्टर है। क्या है? पुअर कंडक्टर ऑफ electricity है, इसलिए यहाँ पर करंट का फ्लो नहीं होगा। वेरी गुड, सब तो समझ में आता ही है तुम लोगों को बच्चा लोग। तो जो हम लोगों ने पढ़ा वही बात यहाँ पर लिखा है, plastic and wood do not conduct electricity. तो डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से पूछेगा, फिल इन दी ब्लैंक्स में दो जगह खाली रहेगा, पूछेगा एंड ये डू नॉट conduct electricity, तो आंसर क्या है? प्लास्टिक, वुड, इसी के साथ रबर भी तुम लिख सकते हो। तो ये सारे मटेरियल्स क्या करते हैं? Electricity का फ्लो नहीं करते हैं। However, so far we have used our tester to test materials which were in solid state. तो यहाँ पर हम लोगों ने, मैं तो तुम्हें बता ही दिया कि सॉलिड स्टेट में भी टेस्टर को टेस्ट कर सकते हैं। जैसे हम लोगों ने वायर लिया था, अलग-अलग वायर लिया था, प्लास्टिक लिया था, लेकिन liquids को भी थोड़ा सा मैंने बता दिया ना, जैसे पानी में हम लोगों ने नमक डा-, पानी में नमक डालेंगे और पानी में एच सी एल अम्ल डालेंगे, यानी कि एसिड्स को डालेंगे, ग्लूकोज डालेंगे, तो बहुत सारे मटेरियल्स को पानी में डाल डाल के भी हम लोग टेस्ट करेंगे, जो कि मैंने तुम्हें थोड़ा बता भी दिया है। Do liquids also conduct electricity? Yes, liquid से भी electricity कंडक्ट होता है, लेकिन शर्त ये है कि वहाँ पर आयंस मौजूद होने चाहिए। यदि वहाँ पर आयंस मौजूद नहीं होंगे तो electricity का कंडक्शन नहीं होगा। जैसे कि मान लो एकदम प्योर वाटर ले लिया जाता है, ठीक है, जहाँ पर सिर्फ एच टू ओ ही है, प्योर वाटर है, और उसमें अपने टेस्टर को लगाओगे तो टेस्टर में electricity का फ्लो नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि जो प्योर वाटर होता है, ठीक है, डिस्टिल्ड वाटर जिसको कहेंगे, उसमें आयंस नहीं होते हैं, और यदि आयंस नहीं होंगे तो electricity का फ्लो नहीं होगा। अरे वाह, तो यहाँ पर आ गई पहेली और बूझो। तो ये कुछ बताना चाहते हैं ना, तो चलो हम लोग देखते हैं। Paheli and Boojho want to remind you, वे तुम्हें याद कराना चाहते हैं that one should not experiment with the electric supply from the mains. तो तुम्हारे घर में जो इलेक्ट्रिक सॉकेट्स लगे हुए हैं, electricity जो तुम्हारा फ्लो है तुम्हारे घर में, उसका यूज बिल्कुल भी मत करो बच्चा लोग, कोई भी एक्सपेरिमेंट कर, करने के लिए। और यदि तुम्हें कुछ एक्सपेरिमेंट्स करने हैं तो तुम क्या करो, इलेक्ट्रिक सेल्स का यूज़ करो, जो छोटे-छोटे सेल्स होते हैं उसको खरीद करके उसका यूज़ करो। तो तुम्हें इलेक्ट्रिक सप्लाई, जनरेटर, इन्वर्टर, इन सबसे दूर रहना चाहिए। ये बात एकदम याद रख लो, गांठ बांध लो दिमाग में। Do liquids conduct electricity? Yes, liquid से भी electricity कंडक्ट, कंडक्शन होगा। कंडक्ट मतलब समझ रहे हो, उससे होकर के क्या electricity फ्लो करेगा, उसी को कंडक्ट वर्ड यूज किया जा रहा है। तो आंसर है यस, यदि उसमें आयंस मौजूद होंगे तो electricity फ्लो करेगा और नहीं होगा तो electricity फ्लो नहीं करेगा। To test whether a liquid allows electric current to pass through it or not, we can use the same tester. इसी टेस्टर का यूज करेंगे। ये देखो, यही ना है हमारा टेस्टर, ये देखो ये टेस्टर है हमारा। तो अब टेस्टर में बोलो कि ये क्या है सर, देखो सेल जो होता है ना बच्चा लोग, सेल को इस तरीके से हम लोग इसका संकेत के रूप में इसको हम लोग दिखाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया एक सेल, इसमें पॉजिटिव टर्मिनल होता है और ये क्या होता है, निगेटिव टर्मिनल। और जो बल्ब होता है ना, उसको ऐसे करके ऐसे दिखाते हैं हम लोग, बल्ब को दिखाते हैं। और ये जो दिख रहा है ना, ये सारा ये वायर को हम लोग दिखा रहे हैं, समझ रहे हो। तो इस तरीके से ये हमारा क्या है, टेस्टर है। तो ये टेस्टर तो पूरा ऐसे दिखाया गया है, लेकिन इसी को थोड़ा दूसरे रूप में यहाँ पर ऐसे हम लोग संकेत के रूप में इसको दिखा रहे हैं।
अब देखो हाउएवर रिप्लेस, यहाँ देखो replace the cell by a battery. अब देखो ये जो सेल लगाया था हम लोगों ने, इसको बैटरी से रिप्लेस करना है। तो भाई बैटरी किसे कहते हैं सर? तो भाई जब एक से ज़्यादा सेल लगा होता है तो इसी को बैटरी कहते हैं। और बैटरी बनाने के लिए जैसे एक सेल है उसमें फिर दूसरा सेल लगाएंगे तो इसका पॉजिटिव टर्मिनल निगेटिव से जोड़ते हैं, फिर निगेटिव टर्मिनल को किससे जोड़ देंगे, पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ देंगे। समझ रहे हो बात को? तो इस प्रकार से ये क्या है बच्चों, एक बैटरी है, सेल नहीं है। समझ गए ना? Also before using the tester we should check whether it is working और नॉट। तो टेस्टर को तो टेस्ट ही कर लो, उसके बाद यूज कर लो। चलो यहाँ देखना, Join the free ends of the tester together for a moment. तो टेस्ट करना है तो टेस्टर के फ्री एंड्स को ज्वाइन करो तो तुम देखोगे बल्ब ग्लो करेगा। करेगा कि नहीं करेगा? बिल्कुल। क्यों करेगा? क्योंकि उससे होकर के electricity का फ्लो हो रहा है। This completes the circuits of tester and the bulb should glow. तो देखो अब तुमसे क्वेश्चन पूछेगा कि बल्ब ग्लो कब करेगा, तो इसका आंसर है जब सर्किट कंप्लीट होगा। अब सर्किट क्या है? देखो ये जो पूरा हम लोगों ने बनाया है यही सर्किट है। ये जो पूरा हम लोगों ने इस तरीके से व्यवस्था लगाया है ना, ये देखो ये पूरा यही क्या है, सर्किट है। या फिर यहाँ देखो ये जो पूरा हम लोगों ने इस तरीके से लगाया है यही क्या है, सर्किट है। इसी को हम लोग कहते हैं सर्किट। समझ गए? और जब ये सर्किट कंप्लीट होगा, यानी कि ये पूरा एस इस तरीके से ये पूरा कंप्लीट होना चाहिए, यहाँ पर ब्रेक नहीं होना चाहिए। तो जब ये कंप्लीट होगा तो बल्ब ग्लो करेगा, और सर्किट कंप्लीट नहीं होगा तो बल्ब ग्लो नहीं करेगा। तो तुम यहाँ देख के बताओ ये सर्किट कंप्लीट है कि नहीं है? नो सर, सर्किट कंप्लीट नहीं है, क्योंकि यहाँ पे गैप हो जा रहा है। क्यों गैप हो रहा है? क्योंकि ये जो मटेरियल है बच्चों ये पुअर कंडक्टर ऑफ electricity है, यानी सर्किट में यहाँ पर लोचा है, सर्किट यहाँ पर पूरा कंप्लीट नहीं है। और यदि ये सर्किट कंप्लीट नहीं है तो electricity का फ्लो नहीं करेगा। अब जल्दी से आंसर कर दो कि यदि यहाँ पर ये लोहा रहता, ये लोहा रहता, ये लोहे का रहता, तो क्या ये सर्किट कंप्लीट था? यस सर, यस सर, ये सर्किट कंप्लीट था और यहाँ पर बल्ब ग्लो करता। समझ गए ना? तो इस प्रकार से तुम सारी बातों को बहुत अच्छे से सीख रहे हो। Very good, very good, very good. However if the bulb does not glow it means that the tester is not working. तो टेस्टर वर्क कर रहा है या नहीं ये तो पहले तुम्हें पता कर लेना, उसको टच करा के। Can you think of the possible reasons? Is it possible that the connections are loose? Yes, यदि कनेक्शन लूज होगा, सर्किट कंप्लीट नहीं होगा तो वहाँ पर तुम्हारा बल्ब ग्लो नहीं करेगा। समझ गए? और the bulb is fused, bulb भी फ्यूज हो सकता है या तुम्हारा बैटरी खराब हो सकता है। समझ गए? सारा चीज़ तुमको देखना होगा।
और your cell are used up, cell तुम्हारा ख़त्म है, बैटरी तुम्हारा ख़त्म है। Check that all the connections are tight. तो तुम्हें क्या चेक करना है कि सारे कनेक्शन टाइट हो। देखो ये कनेक्शन यहाँ लूज नहीं होना चाहिए, बल्ब सही होना चाहिए, फ्यूज़ बल्ब नहीं होना चाहिए, बैटरी सही होना चाहिए, तार भी सही लेना है, तार एकदम ख़राब तार नहीं ले लेना है। तो सब चेक कर लेना है कि भाई हमारा टेस्टर सही काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। If they are, then replace the bulb with another bulb. Now test if the tester is working or not. If it is still not working, then replace the cell with fresh cell. तो भाई टेस्टर को बड़ा अच्छे से चेक कर लो, यही यहाँ पर बता रहा है। Now that our tester is working, yes टना टन हमारा टेस्टर काम कर रहा है, एकदम झक्कास काम कर रहा है। Let us use it to test the various liquids. अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग अलग-अलग liquids को टेस्ट करेंगे। जो कि शुरू में भी मैंने बताया कि यहाँ पर लेमन जूस ले लेंगे, एच सी एल ले लेंगे, एन ए सी एल ले लेंगे, और यहाँ दूध ले लेंगे, फिर तुम्हारा इंक ले लेंगे, कुछ भी डाल डाल के यहाँ पर क्या करना है, हम लोग को चेक करना है, समझ गए। अब देखो ये पानी में हम लोग एच सी एल डालेंगे एक बार, और एक बार सीधे एच सी एल को ही डाल देंगे, ठीक है। तो बच्चा लोग एक ध्यान देना कि यदि सीधे यहाँ एच सी एल को ही डाल दोगे तो यहाँ electricity का फ्लो नहीं करेगा, लेकिन पानी के साथ मिला हुआ एच सी एल को डालेंगे तब यहाँ electricity का फ्लो करेगा। देखो कितना सारा बात है। अच्छा पूछो क्यों, क्योंकि जब हम लोग पानी में एच सी एल को डाल देते हैं, एच सी एल क्या है, अम्ल है, यानी कि एसिड है, तो पानी में जैसे ही डालोगे तो ये H प्लस आयन देगा और इस आयन के द्वारा electricity का फ्लो होता है। इसका मतलब यहाँ पानी भी क्या है, जरूरी है। समझ रहे हो इस सारे बातों को। कुल मिला के यहाँ पर इतना ही समझना है liquids में कि आयंस होने चाहिए। यदि आयंस हैं तो वहाँ electricity का फ्लो करेगा और नहीं तो नहीं करेगा। तो टेस्टर को ऐसे लगा देना है हम लोग को, और टेस्टर को लगा करके हम लोगों को क्या करना है, चेक करना है, समझ गए। तो वही यहाँ पर बताया गया है इसमें भी, ठीक है ना, है ना, यहाँ देखना। तो ये सारा चीज़ हम लोगों को लेते जाना है और यहाँ पर टेस्ट करते जाना है। अब देखो यहाँ देखना, जो मैंने बताया था वही लिखा हुआ है, यहाँ देखना। When the liquid between the two ends of the tester allows the electric current to pass, the circuit of tester becomes complete. अब देखो यदि यहाँ पर electricity क्या हो रहा है, पास होगा, तो यहाँ पर टेस्टर क्या हो जाए, कंप्लीट, और electricity का फ्लो होना शुरू करेगा। The current flows in the circuit and the bulb glows. When the liquid does not allow the electric current to pass, the circuit of the tester is not complete and the bulb does not glow. तो ये बात तो तुम्हें क्लियर हो गई, एकदम क्लियर हो गया, क्रिस्टल क्लियर हो गया कि लिक्विड से जब क्या होगा, दो ends of tester allows the electric current to pass, electricity को पास करेगा तो बल्ब क्या होगा तुम्हारा, ग्लो करेगा। बल्ब क्या होगा, ग्लो करेगा। लेकिन क्या यहाँ पर इस कंडीशन में, सभी कंडीशन में बल्ब ग्लो करेगा, ये बात देखना है। तो यहाँ पर देखो, in some situations even though the liquid is conducting the bulb may not glow. यहाँ पर बोल रहा है कि यहाँ पर electricity का तो फ्लो हो रहा है। यहाँ देखो, यहाँ पर यदि हम लोग क्या करेंगे, HCl लेंगे या लेमन जूस लेंगे तो यहाँ पर electricity का तो फ्लो होगा, एकदम 100% होगा। लेकिन क्या यहाँ पर जो electricity फ्लो हो रहा है वह इतने इंटेंसिटी का है कि इस बल्ब को ग्लो करा सके, यही हम लोगों को यहाँ पर देखना है। तो इसी का आंसर अब हम लोग को आगे मिलेगा। It may have happened in activity 14.2, यानी कि ये जो 14.2 एक्टिविटी था जहाँ पर हम लोगों ने एक टेस्टर को लगाया है, लेमन जूस को लिया है और विनेगर को लिया है, ठीक है। तो वहाँ पर देखोगे कि ये बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है। तो अब ये सीखना है कि आखिर ये बल्ब ग्लो क्यों नहीं कर रहा। तो यहाँ दो बात ध्यान से सीखो, यहाँ electricity का फ्लो हो रहा है लेकिन दूसरा बात है कि बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, या बोलेंगे बहुत हल्का ग्लो कर रहा है, इस तरीके बहुत मध्यम, बहुत मध्यम, ठीक है। तो do you remember why the bulb glows when the electric current passes through it. अब देखो, अब हम लोगों को सीखना होगा कि भाई अब बल्ब electricity जब फ्लो करेगा तो बल्ब ग्लो क्यों करेगा, क्या कंडीशन है बल्ब ग्लो करने का। तो इसका आंसर डायरेक्ट है कि बल्ब जो ग्लो करता है वह heating effect of electric current के कारण, यानी electric current होता है उसके हीटिंग इफेक्ट, हीटिंग का इफेक्ट क्या होता है, उसको गर्म होना, ठीक है। तो देखो यहाँ से समझो कि हीटिंग इफेक्ट अब क्या होगा कि मान लो कोई वायर है, उस वायर से होकर के electricity का फ्लो कर रहा है, करंट का फ्लो कर रहा है, विद्युत धारा बह रहा है, तो वो क्या होता है, वहाँ पर उसका यदि रेजिस्टेंस ज़्यादा रहता है, अवरोध ज़्यादा रहता है, तो इस कारण से वो क्या होता है, गर्म होता है, हीट होता है, और गर्म होने के कारण वो क्या करता है, ग्लो करने लगेगा। क्या करने लगेगा, ग्लो करने लगेगा। तो इसे ही हम लोग कहते हैं हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट, यानी जो करंट होता है, विद्युत धारा होता है, electricity होता है, वह जब किसी वायर से होकर के गुजरेगा तो उसको एक इफेक्ट पैदा होगा, उसको कहेंगे हीटिंग इफेक्ट। और ये जो हीटिंग इफेक्ट है अलग-अलग वायर के लिए अलग-अलग होता है। जैसे बल्ब में हम लोग यूज़ करते हैं नाइक्रोम का वायर, तो इसका क्वेश्चन भी पूछेगा तुमको कि नाइक्रोम का वायर क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि नाइक्रोम के वायर में हीटिंग इफेक्ट ज़्यादा होता है, और हीटिंग इफेक्ट होगा तो ये गर्म होगा, और गर्म होगा तो ये ग्लो करना शुरू करेगा, और ये ग्लो करना शुरू करेगा और बल्ब भी क्या करेगा, ग्लो करेगा। यही कारण है कि यहाँ नाइक्रोम का वायर यूज़ करते हैं, यहाँ पर हम लोग कॉपर का वायर या फिर एल्युमिनियम का वायर यूज नहीं करते हैं। तो ये सब आगे क्लासेस में बहुत डिटेल में पढ़ोगे।
कुल मिला के समझो कि जो बल्ब ग्लो करता है उसमें जो वायर लगा होता है, ये जो वायर लगा होता है ना, वो क्या होता है, हीट करेगा और हीट करके वो उसका फिलामेंट जो कहते हैं, इसको बल्ब का फिलामेंट कहते हैं, तो ये गर्म होके हीट करेगा और ये ग्लो करेगा। तो इसके लिए इसको हाई टेम्परेचर पर पहुंचना पड़ेगा, यानी ये बहुत ज़्यादा गर्म होना पड़ेगा और इसको हाई टेम्परेचर पर पहुंचने के लिए बहुत ज़्यादा electricity की ज़रूरत है। तो यही बात यहाँ भी समझो कि यहाँ पर जब ये लिक्विड से होकर के यहाँ electric current फ्लो हो रहा है तो बहुत ज़्यादा electric current फ्लो नहीं कर पा रहा, बहुत फीबल या वीक electric current यहाँ पर फ्लो कर रहा है। और जब वीक electric current यहाँ पर फ्लो कर रहा है तो ये जो बल्ब है उतना ज़्यादा इसमें electricity का प्रवाह नहीं हो रहा है, और जब उतना ज़्यादा electricity का प्रवाह नहीं हो रहा है तो ये गर्म यानी कि हीट नहीं हो पा रहा है, उतना इसको टेम्परेचर पर नहीं पहुंच पा रहा है। तो जब हीट नहीं होगा, उतना गर्म नहीं होगा, तो ये ग्लो फिर नहीं करेगा, समझ गए। लेकिन यदि इसको डायरेक्ट जोड़ दें तो ये ग्लो करेगा। इसको और अच्छे से समझ सकते हो। जैसे जो बैटरी है या सेल है, देखोगे जब ये एकदम नया नया रहता है, एकदम न्यू ब्रांड रहेगा तो ये टनाटन जलेगा बल्ब। लेकिन जैसे जैसे ये बैटरी से इसका केमिकल रिएक्शन होगा और इसमें से विद्युत धारा यानी करंट electricity का फ्लो कम होते जाएगा तो ये बल्ब का ग्लो होना क्या होगा, कम होगा। यानी जब पुराना हम लोग सेल का यूज करेंगे तो तुम देखोगे ये जो बल्ब है बहुत कम जलेगा, एकदम हल्का हल्का डीम जलेगा, एकदम डीम जलेगा। और नया जो सेल है उसमें एकदम टनाटन जलेगा। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब जब इसमें electricity का फ्लो कम होगा तो एकदम डीम जलता है। क्या जलता है? डीम जलता है। और जब ज़्यादा electricity का फ्लो होगा तो एकदम तेज तेज जलेगा, ग्लो करना शुरू होगा। तो यही सब बात यहाँ पर बोला है कि यहाँ पर why is the current in the circuit weak, यानी यानी कि इस सर्किट में जो करंट फ्लो हो रहा है वो वीक करंट फ्लो हो रहा है, और वीक करंट फ्लो होने के कारण ये बल्ब उतना ग्लो नहीं करेगा जितना कि ये डायरेक्ट ग्लो करता है। ठीक है, तो ये पूछ रहा है कि भाई इतना करंट कम क्यों फ्लो हो रहा है, तो इसका आंसर है कि जो मेटल है उसमें तो बहुत अच्छे से करंट फ्लो हो रहा है, लेकिन ये जो अलग ये सारे मटेरियल्स हम लोग लिक्विड यूज़ कर रहे हैं उसमें उतना ज़्यादा electricity का कंडक्शन नहीं हो पा रहा है। electricity का कंडक्शन मतलब कंडक्शन मतलब वो electricity उतना वहाँ चल नहीं रहा है। ठीक है, इस कारण से यहाँ पर वीक electricity उसको वीक करंट मिलेगा और बल्ब उतना ज़्यादा ग्लो नहीं करेगा।
As a result, the circuit of the tester may be complete and yet the current through it may be too weak to make the bulb glow. यानी कि यहाँ डायरेक्ट आंसर तुमको करना है कि इसका जो करंट है वो बहुत वीक है। करंट क्या है बच्चों? बहुत वीक है, टू वीक है, इसके कारण बल्ब ग्लो नहीं करता है। डायरेक्ट आंसर है, ठीक है, कि इसमें बहुत कम वीक करंट फ्लो करता है इसलिए बल्ब ग्लो नहीं करेगा। तो क्या इसमें से करंट फ्लो कर रहा है? यस, करंट फ्लो कर रहा है। कैसा करंट फ्लो कर रहा है? वीक करंट फ्लो कर रहा है। ये बात याद रखना, समझ गए सारी बातों को। Can we make another tester which can detect a weak current? अब देखो करंट तो भैया वीक है, तो क्या इसको फिर इस टेस्टर से तो पता नहीं चल रहा है उतना अच्छा से, तो क्या दूसरा टेस्टर लगा सकते हैं? We can use another effect of an electric current to make another kind of tester. अब देखो we can use another effect of an electric current. तो electric current का एक इफेक्ट हम लोगों ने यहाँ देखा, हीटिंग इफेक्ट। क्या देखा? Heating effect. Heating effect of electric currents, यानी कि जब वायर से होकर के electric current फ्लो हो रहा है तो वहाँ उसको हीट कर रहा है, गर्म कर रहा है। और दूसरा हम लोगों को देखना है यहाँ पर मैग्नेटिक इफेक्ट, आगे हम लोग पढ़ेंगे magnetic effect of electric current. ये क्या कहता है कि जब किसी वायर से होकर के electric current फ्लो होता है तो उसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मेशन होता है। तो ये दोनों चीज़ आगे की क्लासेस में पूरा चैप्टर के रूप में तुम पढ़ने वाले हो। तो यदि तुमसे क्वेश्चन पूछेगा कि electricity से क्या क्या इफेक्ट पैदा होता है, तो आंसर करोगे पहला हीटिंग इफेक्ट और दूसरा क्या करोगे मैग्नेटिक इफेक्ट। तो यहाँ देख सकते हो, do you recall that electric current produces a magnetic field, यानी कि जो electric current है वह क्या प्रोड्यूस करता है, मैग्नेटिक इफेक्ट भी पैदा करता है। तो अब देखो ये क्या कह रहा है, what happens to a compass needle kept nearby when current flows in a wire. तो सबसे पहले ये देखो, यही है कंपास, दिख रहा है ये कंपास बच्चा लोग, यही है कंपास। तो कंपास क्या होता है, कंपास में एक सिंपली बार मैग्नेट लगा हुआ होता है, होता है। और कंपास को क्या कहते हैं पता है बच्चों, इसे हम लोग बोलते हैं दिशा सूचक, दिशा सूचक यंत्र, ठीक है, दिशा सूचक यंत्र, यानी कि इससे हम लोग दिशा का पता लगाते हैं। तो कंपास नीडल को अपने हाथ में रखोगे ना तो इसमें एक बार मैग्नेट लगा रहता है। ये देखो ये बार मैग्नेट है, तो एक साइड नॉर्थ की ओर और एक साइड साउथ की ओर ऑटोमेटिक ये क्या करता है, मूव करता है, ठीक है। तो भाई मैग्नेट है तो मैग्नेट है तो मैग्नेट की तरफ व्यवहार करेगा। मतलब क्या होगा कि यदि इस नीडल के आसपास यदि हम लोग एक चुंबक को लाते हैं, मैग्नेट को लाते हैं, तो ये डिफ्लेक्शन शो करता है, यानी इधर उधर ये क्या करेगा, हिलेगा डुलेगा। अरे भाई तुम तो जानते ही हो ना बच्चा लोग कि जब मैग्नेट के पास दूसरे मैग्नेट को लाया जाता है तो वो क्या करेगा, या तो पास आएगा या तो दूर जाएगा। ये सब पढ़ा है ना तुमने। तो ठीक इसी तरीके से यहाँ पर कंपास में तो एक क्या लगा रहेगा, एक बार मैग्नेट लगा रहेगा, और इस बार मैग्नेट के पास में यदि तुम चुंबक को लाते हो, मैग्नेट को लाते हो, तो ये क्या करेगा, हिलेगा डुलेगा, है ना। तो यहाँ पर अब यहाँ पर हम लोग को देखना है कि क्या electric current के द्वारा उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र यानी कि मैग्नेटिक फील्ड बनता है। तो देखो हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने एक इस तरीके से माचिस की डब्बे को रखा है, लिया है और उसमें कंपास डाल दिया और चारों ओर से देखो ये लपेट दिया है किस चीज़ को, तार को, और तार को लपेट करके यहाँ पर देखो बैटरी लगा दिया गया है, जैसे मैंने तुम्हें पहले बताया था। अब जब इस तार को सटाएंगे तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर electricity फ्लो होने लगेगा, यानी करंट का फ्लो होने लगेगा। तो तुम देखोगे कि चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड बनता है। जैसे ही इसमें करंट फ्लो करता है, इस तार की ओर चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड बनता है। नहीं समझे? अरे ऐसे समझो कि ये जो तार है वह चुंबक के जैसा काम करेगा, चुंबक के जैसा व्यवहार करेगा, व्यवहार करना शुरू करेगा, यानी ये मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। तो अब बताओ, जैसे ही यहाँ स्विच ऑन करेंगे या फिर इस तार को जोड़ेंगे तो यहाँ विद्युत धारा यानी करंट प्रवाहित होगा, जिससे कि ये तार किस में बदल जाएगा, मैग्नेट में बदल जाएगा। तो क्या फिर यहाँ जो चुंबक है तुम्हारा, इसमें डिफ्लेक्शन शो करेगा? यस सर, यस सर। यानी ये जो चुंबक है, कौन सा चुंबक, बार मैग्नेट इसको कहते हैं। इस प्रकार का जो मैग्नेट होता है ना, छड़ के जैसा, उसको छड़ चुंबक या बार मैग्नेट कहते हैं। तो ये जो सुई है ना, वो बार मैग्नेट ही होता है, तो उसमें डिफ्लेक्शन शो करेगा। तो ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है कि ये जो तार, चारों ओर जो तार लपेटा है ना हम लोगों ने, वह चुंबक के जैसा बिहेव करना शुरू कर दिया। क्यों चुंबक के जैसा बिहेव करना शुरू कर दिया? क्योंकि इस, इसमें विद्युत धारा यानी करंट का फ्लो हो रहा है। तो यहाँ से तुमने क्या सीखा कि जब इस वायर से करंट फ्लो करेगा, ठीक है, तो उस वह किस तरीके से बिहेव करेगा, मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। और इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, magnetic effect of electric current. Very good. तो तुमसे पूछेगा कि magnetic effect of electric current क्या है, तो तुम यही बता देना, कोई दिक्कत no. Even if the current is small the deflection, देखो डिफ्लेक्शन यहाँ वर्ड लिखा है, डिफ्लेक्शन माने क्या होगा, ये अपने स्थान से हटेगा, इसे ही क्या कहेंगे, डिफ्लेक्शन कहेंगे। Of the magnetic needle can be seen. अब देखो यहाँ यदि बहुत कम करंट भी फ्लो हो रहा है तब भी यहाँ डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा।
Can we make a tester using the magnetic effect of elect-, of currents? Let's find out in activity 14.3. तो 14.3 ये देखो यही है 14.3। तो मैंने क्या बताया तुम्हें कि यहाँ बहुत हल-, हल्का यानी कि वीक करंट भी फ्लो होता है तो भी यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर प्रोड्यूस होगा और जिसके कारण तुम्हें डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। यानी कि इसको हम लोग टेस्टर के रूप में यूज़ कर सकते हैं। यानी ये जो व्यवस्था पूरा दिख रहा है ये क्या हो गया, हमारा एक नया टेस्टर हो गया। और ये नया टेस्टर जो है यहाँ वीक करंट भी फ्लो करता है तो वह भी उसको क्या करता है, दिखाएगा। बहुत अच्छा बच्चा लोग। अब चलो एक येलो बॉक्स है, इसमें क्या बताया, you may use an LED in place of the electric bulb in tester 14.2। अब देखो ये जो 14.2 में हम लोगों ने टेस्टर में बल्ब को लिया था और ये बल्ब को जब लिक्विड में डाला तो ये जल ही नहीं रहा है बेचारा। क्यों नहीं जल रहा था जल्दी बताओ? क्योंकि यहाँ पर वीक electric current फ्लो हो रहा था, है ना। तो यहाँ टेस्टर में हम लोग यदि यहाँ पर एलईडी बल्ब यदि ले लेते हैं, यहाँ पर एलईडी बल्ब को ले लेंगे तो वो, वह एलईडी बल्ब क्या होता है बच्चों, बहुत कम यदि वीक, अ, करंट है ना उसमें भी वो जलता है। तो weak electric current flows through it, तब भी वो क्या करता है, ग्लो करता है। तो क्या उस समय हमारा टेस्टर काम करेगा? यस सर। और हम लोग आसानी से देख पाएंगे कि वहाँ पर जो लिक्विड है उसमें electric current फ्लो हो रहा है या नहीं हो रहा है। There are two wires called leads. तो एलईडी में बोलता है कि दो वायर होगा, इसमें क्या कहेगा, लीड रहेगा जो कि अटैच्ड होगा किससे, एलईडी बल्ब से। One lead is slightly longer, एक स्लाइटली लॉन्गर होगा, यहाँ देख सकते हो एक क्या है थोड़ा सा लंबा है। On the other hand the other is smaller. Remember that while connecting to a circuit the longer lead is always connected to positive terminal. इस बात को याद रखना। क्वेश्चन कि जो लॉन्गर साइड है वो किससे टर्मिनल से जोड़ा जाएगा, पॉजिटिव से, और स्मॉलर निगेटिव से। The battery and the shorter lead is connected to the negative terminal. तो देखो जितने भी सारे क्वेश्चंस हो रहे हैं ना, मैं सारा तो बताते जा रहा हूँ, तो एग्जाम में एक भी क्वेश्चंस तुम छोड़ना मत। तो एक्टिविटी 14.3 मैंने तो तुम्हें अभी पढ़ा दिया, ठीक है। Now repeat activity 14.2 using this tester. Do you find the deflection in the compass needle the movement? You dip the free ends of the tester in lemon juice. Take out the ends of the tester from the lemon juice, dip them in water and then wipe them dry. Repeat the activity with other liquids such as tap water, vegetable oil और milk. तो अभी तुमने क्या देखा कि ये जो हमारा बॉल वाला जो टैप ये था, जो बल्ब हम लोगों ने लगाया था, फिलामेंट वाला बल्ब, और इसमें ये और टेस्टर बनाया था, तो वो टेस्टर हमारा नहीं काम कर रहा था। क्यों नहीं काम कर रहा था? क्योंकि यहाँ पर वीक electricity फ्लो हो रहा था इसमें। लेकिन अब जो हम लोगों ने नया टेस्टर अपना बना लिया, ये देखो, ये है हमारा नया टेस्टर, ये पूरा टेस्टर है तुम्हारा, ये पूरा क्या है, टेस्टर है। और इस टेस्टर को अब हम लोग यहाँ लेमन जूस में डाल देंगे पानी मिला करके, और फिर विनेगर डालेंगे, और फिर एच सी एल डाल देंगे, सब पानी में मिला मिला करके, ठीक है। और फिर क्या करेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर मिल्क भी डाल सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर तुम्हारा हनी भी डाल सकते हैं, मतलब जिस जिस चीज़ को टेस्ट करना है तुमको वो सारा यहाँ डालो। और फिर देखो क्या यहाँ पर डिफ्लेक्शन हो रहा है, तो तुम देखोगे ये टेस्टर तुम्हारा काम करेगा, क्योंकि यहाँ वीक करंट फ्लो होगा तब भी ये क्या करेगा, ये थोड़ा डिफ्लेक्ट करेगा। इन की each case observe whether the magnetic needle shows deflection. Yes, जब वीक इलेक्ट्रिक फील्ड electricity वहाँ फ्लो करेगा तो वहाँ मैग्नेटिक फील्ड काम करेगा। तो किस चीज़ में, मिल्क में यहाँ डिफ्लेक्शन होगा? नो। हनी में होगा? नो। यदि ग्लूकोज डाल दें, ग्लूकोज, तो क्या इसमें होगा? नो। अच्छा, इसमें क्यों नहीं होगा? क्योंकि इससे electricity का फ्लो नहीं हो रहा है भाई। ये जो है इसमें कोई आयन का फॉर्मेशन नहीं होता, इसलिए इससे electricity का फ्लो नहीं होगा। तो यहाँ पर अब एक देखो, यहाँ पर लिखा है, अब लेमन जूस है तो क्या इससे कंडक्ट होगा electricity? यस, और डिफ्लेक्शन भी दिखेगा हमें नीडल में, यानी ये एक अच्छा कंडक्टर होगा। विनेगर इस तरीके से अच्छा कंडक्टर होगा। अब देखो टैप वाटर जो एक तो होगा तुम्हारा प्योर वाटर, तो प्योर वाटर से डिफ्लेक्शन नहीं दिखेगा और वहाँ पर कोई electricity का फ्लो नहीं होगा, जिसको हम लोग बोलते हैं डिस्टिल वाटर। लेकिन यदि उसमें कोई साल्ट घुला हुआ है, जैसे कि टैप वाटर हो गया मान लो, तो वहाँ पर यदि साल्ट घुला हुआ है मान लो ये बात, तो वहाँ पर गुड कंडक्टर होगा और डिफ्लेक्शन दिखेगा। अब देखो वेजिटेबल ऑयल है, मिल्क है, हनी है, ग्लूकोज है, ठीक है, इन सब में तुमको कोई भी डिफ्लेक्शन देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि इसमें कोई भी electricity का फ्लो नहीं हो रहा है। इसी प्रकार से यदि एसिटिक एसिड है तुम्हारे पास, NaOH है, KOH है, ठीक है, यानी कि कुछ बेसेस हैं, तो उससे भी तुमको electricity का फ्लो देखने को मिलेगा। We find that some liquids are good conductors of electricity and some are poor conductors. तो मैंने तो शुरू में ही बता दिया, गुड कंडक्टर्स वैसे होंगे जिसमें आयन का फॉर्मेशन होगा, और ठीक है, और बैड कंडक्टर्स वैसे होंगे जिसमें आयन का फॉर्मेशन नहीं होगा। जैसे मान लो साल्ट ले लिया हम लोगों ने, NaCl ले लिया, अब NaCl को पानी में घुला देंगे और पानी में घुला करके फिर अपना टेस्टर को टेस्ट करेंगे, तो क्या ये यहाँ पर electricity फ्लो होगा? यस यस बिल्कुल, NaCl को पानी में घुला करके करेंगे तो ज़रूर फ्लो होगा, लेकिन डायरेक्ट NaCl से नहीं होता है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है।
घुला हुआ रहेगा पानी में तब भी electricity का फ्लो होगा। When the free ends of the tester do not touch each other, there is an air gap between them. Paheli knows that air is poor conductor of electricity, but she has also read that during lightning the electric current passes through air. She wonders if air is indeed a poor conductor under all conditions. This makes Boojho ask whether Uh, other materials classified as poor conductors are also allows electricity to pass under certain conditions. अब देखो तो यहाँ पर देखोगे जैसे इन दोनों के बीच में यदि कुछ भी नहीं है तो एयर है, तो एयर क्या है, एयर एक बैड कंडक्टर ऑफ electricity है। इस कारण से यहाँ पर यदि एयर है तो इससे electricity का पास नहीं होगा, electricity पास नहीं होगा। लेकिन बोलता है कुछ स्पेशल कंडीशंस में यहाँ electricity का, electricity क्या हो सकता है या चार्ज पार्टिकल क्या हो सकते हैं, वो मूव कर सकते हैं। और यही बात यहाँ भी देखना है कि under certain condition most materials can conduct electricity, यानी कि चार्ज का फ्लो करेगा कुछ सर्टेन कंडीशन में बहुत सारे मटेरियल्स, ठीक है। That is why it is preferable to classify materials as good conductors and poor conductors instead of classifying as conductors and insulators. तो देखो इंसुलेटर्स वैसे पदार्थ हो गए जिससे कि होकर के जो electricity है वो फ्लो नहीं करता है, इसलिए हम लोग जब क्लासीफाई करते हैं तो पुअर कंडक्टर्स वर्ड यूज करते हैं। पुअर कंडक्टर मतलब वहाँ पर जो electricity का फ्लो हो रहा है बहुत पुअर है, बहुत कम है, माइन्यूट है, ना के बराबर है। इंसुलेटर वर्ड हम लोग यूज़ नहीं करते हैं। हालांकि जो बोलचाल की भाषा में है इन दोनों को एक ही मान के चलते हैं कि पुअर कंडक्टर्स को ही हम लोग क्या कहते हैं, इंसुलेटर्स। ऐसे ही यूजुअली नॉर्मल बोलचाल की भाषा में हम लोग बोलते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि सर्टेन कंडीशन में उससे क्या होगा, तुम्हारा electricity का फ्लो हो सकता है कुछ कंडीशन लगा के। We have tested the conduction of electricity through tap water, let's now test the conduction of electricity through distilled water. अब देखो टैप वाटर क्या है, उसमें बहुत सारे साल्ट्स मिनरल्स होते हैं, लेकिन जो डिस्टिल्ड वाटर है इसमें साल्ट्स और मिनरल्स नहीं घुले होते, प्योर वाटर है, तो इसलिए इससे होकर के जो, अ, अ, electricity है उसका फ्लो नहीं होता है। Take about 2 teaspoons of distilled water in a clean and dry plastic or rubber cap of a bottle. Use the tester to test whether distilled water conducts electricity or not. What do you find? Does distilled water conduct electricity? No. Now dissolve a pinch of common salt तो तुमने देखा होगा कि जो डिस्टिल्ड वाटर है उससे electricity फ्लो नहीं करता है, लेकिन जैसे ही उसमें हल्का सा कॉमन साल्ट मिला देंगे, यानी कि NaCl मान लो कि उसमें डाल देंगे, पानी में घोल देंगे, तो वहाँ पर आयंस मिल जाएगा, यानी NaCl break होता है और Na plus ion बनाता है, तो फिर वहाँ पर electricity कंडक्शन होने लगेगा। When salt is dissolved in distilled water, we obtain salt solution. This is a conductor of electricity. तो यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा, क्या साल्ट का पानी में मिलाया हुआ घोल electricity को कंडक्ट करेगा? जल्दी बता दो। यस। तो क्या डिस्टिल्ड वाटर से electricity का फ्लो होगा? आंसर है नो, क्योंकि वहाँ पर कोई आयंस हमें नहीं मिल रहे हैं। लेकिन साल्ट को जैसे ही हम लोगों ने पानी में घोला, हम लोगों को आयन मिलेगा। The water that we get from sources such as taps, hand pumps, wells and ponds is not pure. ये प्योर नहीं होते हैं, इसलिए इनसे वा-, अ, जो electricity है उसका कंडक्शन होता है। It may contain several salt dissolve in it. तो तुमसे क्वेश्चन पूछेगा why, why, uh, tap water, hand pumps water, wells water conduct electricity? तो आंसर करोगे because it contains several salts dissolve in it, यानी कि इसमें बहुत सारे साल्ट्स घुले हुए होते हैं। समझ गए? Then why distilled water do not conduct electricity? Conduct माने समझ रहे हो ना कि उससे होकर के पास नहीं हो रहा है। Because there is no salt present in it. Small amounts of mineral salts are naturally present in it. This water is thus a good conductor of electricity. Okay. On the other hand, distilled water is free of salts and is a poor conductor. अब देखो फिर से poor conductor word use कर रहा है, insulator word use नहीं कर रहा है। समझ गए बच्चा लोग? Small amount of mineral salts present naturally in water are beneficial for human health. Okay. However, these salts make water a good conductor, so we should never handle electrical appliances with wet hands or while standing on wet floor. यानी कि हम लोगों को कोई भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस जो हम लोग यूज़ करते हैं उसको भींगे हाथों से हमें टच नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो हम लोग पानी यूज़ कर रहे हैं उसमें कुछ साल्ट होगा, उससे होकर electricity फ्लो करेगा, जिससे हमें करंट का झटका लग जाएगा। समझ गए सारा बात? We have found that common salt when dissolved in distilled water make it a good conductor. Why? Because now ion is formed. Ion form होता है, जैसे ही सॉल्ट को घोलेंगे पानी में तो आयन बनेगा और आयन से electricity का फ्लो होगा। What are the other substances which when dissolved in distilled water make it conducting? तो जैसे कि हम लोग यहाँ पर यदि हम लोग एसिड मिला दें, बेस को मिला दें, किसमें?
वाटर में जैसे कि मान लो NaOH क्या है, बेस है, HCl क्या है, एसिड है, तो ये भी वाटर में मिलाने पे क्या करेगा, electricity को कंडक्ट करेगा। ठीक है ना बच्चा लोग? यस सर, सब समझ में आ गया। Most liquids that conduct electricity are solutions of acid, bases and salt. तो ये बात याद रखना कि जो पानी में एसिड को घोला जाए, बेस को घोला जाए, साल्ट को घोला जाए, तो वहाँ आयंस बनते हैं, जिस कारण से वहाँ electricity का फ्लो होगा। When an electric current flows through a conducting solution, does it produce an effect on the solution? When an electric current flows through a conducting solution, does it produce an effect on the solution? Yes, करेगा। उसको हम लोग आगे देखेंगे। Chemical effects of electric current. अब देखो electric current का केमिकल इफेक्ट्स आ गया, हमारा टॉपिक जो हेडिंग था हमारा चैप्टर का वही अब आ गया। क्या बोल रहा है, in class 7 we have learn some effects of electric current, can we you list this effects? What effect does the current produce when it flows through a conducting solution? Let's find out. तो इसी को हम लोग देखने वाले हैं। ये देखो, जैसे कि मान लो कंडक्टिंग सॉल्यूशन, मान लो यहाँ पर क्या है, वाटर है। अब बोल रहा है कि वाटर से होकर के electric current को प्रोड्यूस कराया जाएगा तो क्या होगा? तो आंसर है कि ये जो वाटर है वो ब्रेक हो जाता है बच्चा लोग, और ब्रेक होकर के तुम्हें हाइड्रोजन गैस मिलेगा और ऑक्सीजन गैस बनता है। यानी जो कंडक्टिंग लिक्विड है उस पर किसका प्रभाव पड़ गया, electric current का प्रभाव पड़ गया, जिसके कारण वो ब्रेक होगा। ठीक है, वाटर की यदि बात करें तो वाटर ब्रेक होकर के हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस प्रोड्यूस करता है। इसी को कहते हैं electrolysis. Electricity के द्वारा ये टूट रहा है, ब्रेक हो रहा है, इसी को electrolysis भी कहते हैं। तो देखो यहाँ 14.6, take out carbon rods carefully from two discarded cells. दो सेल्स तुम्हारे घर में होंगे तो तुम्हें करना तो नहीं है, बस समझ लो कि उसमें देखो ऐसे कैप लगा रहता है ऊपर, देखा होगा तुमने, और इस तरीके से ये कार्बन रॉड रहता है, इस दोनों को क्या करो, निकाल लो, है ना। अब clean their metal caps, metal caps को सैंड पेपर से उसको साफ कर लो। Wrap copper wires around the metal, इस तरीके से यहाँ पर तार ल-, लपेट लो वायर को और यहाँ पर बैटरी को लगा दो, ठीक है। We call this two rods electrodes. तो अब समझो यहाँ पर ये जो रॉड्स हो गए कार्बन रॉड्स, इसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोड्स। यस, इसका नाम है बच्चों इलेक्ट्रोड्स, याद रखना। तो ये जो कार्बन रॉड है इसको इलेक्ट्रोड्स बोलेंगे। अब इसमें से एक इलेक्ट्रोड्स को बोलते हैं एनोड और एक को क्या कहते हैं, कैथोड। कोई दिक्कत? नो सर, समझ गए।
अब देखो इसमें पानी डाल दो थोड़ा सा, add a teaspoon of salt, इसमें थोड़ा सा साल्ट डालो, few drops of lemon juice भी डाल सकते to water to make it more conducting, ज़्यादा कंडक्टिंग बनाने के लिए। Now immerse the electrodes in this solution, ठीक है। अब इसमें एक जार लेंगे, उसमें हम लोग जार या तुम आ, कुछ और भी चीज़ ले सकते हो प्लास्टिक का, उसमें हम लोग पानी डाल देंगे, नमक डाल देंगे या एसिड डाल देंगे। तो बताओ तो यहाँ electricity फ्लो होगा नहीं, नहीं होगा? यस सर, electricity फ्लो होना शुरू हो जाएगा। Make sure that the metal caps of the carbon rods are outside the water, तो बाहर रहना रखना चाहिए। Wait 3 to 4 minutes, observe the electrodes careful. Do you notice any gas bubbles near the electrodes? Yes, ये जो इलेक्ट्रोड्स हैं इसमें तुम गैस बबल को देख सकते हो। तो एक इलेक्ट्रोड पे निकलता है हाइड्रोजन और दूसरे इलेक्ट्रोड पे क्या निकलता है? Oxygen. Can we call the change taking place in the solution a chemical change? Yes, ये केमिकल चेंज ही हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि H2O क्या हो रहा है? ब्रेक होता है और ब्रेक होकर के हाइड्रोजन और ऑक्सीजन बनाएगा, इसलिए ये क्या हो जाता है बच्चा लोग, ये केमिकल चेंज हो जाता है। ठीक है, सब समझ रहे हो ना बच्चों की कोई दिक्कत हो रहा है ना? सर कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। The passage of an electric current through a conducting solution causes chemical reaction. तो यहाँ से क्वेश्चन होगा कि जब उस सॉल्यूशन से होकर के क्या जा रहा है, electric current जा रहा है, तो क्या होता है? What happens when the electric current is passes through a solution? तो answer is there happens a chemical reaction there, वहां पर एक केमिकल रिएक्शन होता है। As a result bubbles of gas may be formed on electrodes. तो यहाँ पर जैसे हम लोगों ने देखा कि बबल्स ऑफ गैस बन रहे हैं। Deposits of metals may be seen on electrodes, electrodes के ऊपर मेटल क्या होता है, डिपॉजिट होता है। Changes of colour of solutions में अकर, तो यहाँ इलेक्ट्रोड्स के ऊपर क्या हो सकता है, कुछ मेटल का जमाव हो सकता है। इस कंडीशन में नहीं, मतलब दूसरे कंडीशन में कलर उसका चेंज हो सकता है। The reaction would depend on what solution and electrodes are used. अब ये जो रिएक्शन है वो किस पर निर्भर करता है, किस प्रकार का इलेक्ट्रोड्स हम लोगों ने यूज़ किया है, किस प्रकार का सॉल्यूशन हम लोगों ने यूज़ किया है। These are some of the chemical effects of electric current. यही क्या है, chemical effect of electric current है। कोई दिक्कत है? अब चलो यहाँ देखो, तो in 1800 a British chemist William Nicholson had shown that the electrodes were immersed in water and a current was passed. जब इलेक्ट्रोड्स को वाटर में डालेंगे और इसमें करंट पास करते हैं, then bubbles of oxygen and hydrogen were produced. Now the question will arise, What gases arises or what gases evolves if the current is passed through the water? The answer is hydrogen gas and oxygen gas is produced. या फिर हम लोग बोल सकते हैं जो एच टू ओ है वह हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में क्या करता है, ब्रेक करता है, टूट जाता है। Oxygen bubbles formed on the electrode connected to the positive terminal. तो जो पॉजिटिव टर्मिनल की ओर इलेक्ट्रोड होता है उसमें क्या निकलता है, ऑक्सीजन, और जो निगेटिव टर्मिनल की ओर होता है उसमें क्या निकलता है तुम्हारा हाइड्रोजन। इस बात को तुमको क्या करना है, याद करना है। पॉजिटिव में निकलेगा ऑक्सीजन और निगेटिव में क्या निकलेगा, हाइड्रोजन। तो ये क्वेश्चन आएगा तो एग्जाम में तुम इसको लिख सकते हो। समझ गए सारा बात? चलो तो आगे देखते हैं। Boojho decided to test whether some fruits and vegetables also conduct electricity और नॉट। तो बूझो ने डिसाइड किया कि या चलो हम लोग देखते हैं कि जो फ्रूट्स होते हैं या कुछ वेजिटेबल्स होते हैं क्या उनसे भी होकर के विद्युत धारा या electricity का प्रवाह होता है। कंडक्ट मतलब प्रवाह होता है। He cut a potato into two halves. उन्होंने एक पोटैटो लिया, आलू को लिया और दो छोटे-छोटे भागों में बांट दिया। And inserted the copper wire of a tester into it. और ये जो टेस्टर उन्होंने बनाया था ना उसको यहाँ पर क्या किया, इंसर्ट कर दिया। Just then this his mother called him and he forgot to take out the wires of the tester inserted into the potato. और उसके बाद क्या हुआ, वो इसको इसी तरीके से कुछ देर के लिए छोड़ देता है, कुछ काम के लिए वो चला जाता है। When he came back after half an hour he noticed that there was a greenish blue spot on this potato around the wire, whereas there wa-, there were, uh, there was no such spot around the other wire. तो उसने देखा कि प-, एक टर्मिनल जो था पॉजिटिव टर्मिनल है और ये निगेटिव, तुम जानते हो, तो जो पॉजिटिव टर्मिनल की ओर जो वायर लगा था उधर एक ग्रीनिश कलर का स्पॉट धब्बा तुम देख सकते हो यहाँ पर। आधे घंटे के बाद जब आया तो उसने देखा, जबकि यहाँ पर उसने कोई धब्बा नहीं देखा। He was surprised, वो सरप्राइज्ड हो गया। With this observation and along with Paheli repeated this activity many times. और पहेली के साथ उसने इस एक्टिविटी को बहुत बार दोहराया। They found that it was always the wire connected to the positive terminal which had a greenish blue spot around it. They felt this that this discovery was very useful because it could be used for identifying the positive terminal of a cell or a battery connected to connected in a box. तो इस प्रकार से ये एक बहुत यूजफुल एक्सपेरिमेंट हुआ जो कि पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी को बताता था। यस, क्योंकि हमेशा जो पॉजिटिव टर्मिनल था उधर ही ग्रीनिश स्पॉट देखने को मिलता था।
They decided to repeat their finding to children's magazine, यानी कि रिपोर्ट, रिपीट नहीं रिपोर्ट है ये। तो they decided to report their finding, उन्होंने जो फाइंडिंग किया, जो उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, उसको जो उन्होंने पाया वो उसको चिल्ड्रंस मैगजीन में डिसाइड किया उसको पब्लिश किया जाए। Remember that Boojho set out to test whether potato conduct electricity और नॉट। तो अब तुम बताओ वहाँ electricity का कंडक्शन हो रहा था या नहीं हो रहा था? यस, वहाँ पर electricity का कंडक्शन हो रहा था और जिससे केमिकल इफेक्ट देखने को मिला in potato. To him this was very exciting. In fact this is how science sometimes works. You are looking for something else and you are you have find something else. तो तुम किसी चीज, दूसरे चीज़ के बारे में देख रहे थे, ढूंढ रहे थे और तुमने कुछ दूसरा चीज़ वहाँ डिस्कवर कर लिया। Many important discoveries have been made in this manner. तो बहुत सारे ऐसे ही डिस्कवरीज हुई हैं, ठीक है ना। अब देखो आ गया Electroplating. तो बोलोगे Electroplating क्या है? तो electricity का यूज़ करके जब हम लोग किसी एक किसी मेटल पर दूसरे मेटल का यदि परत चढ़ा दे तो वही क्या होता है, Electroplating. जैसे तुम देख सकते हो यहाँ पर Electroplating किया गया है और कितना ये चमकदार है, ठीक है। यहाँ भी Electroplating को तुम देख सकते हो। तो यही है तुम्हारा Electroplating. You know that a brand new bicycle has shiny hand handle bar. तो तुम देखोगे कि जो नया नया एकदम चमकदार साइकिल होता है ना, तो उसका हैंडल बार क्या होगा, एकदम चमाचम होगा। व्हील रिम क्या होगा, एकदम चमाचम होगा। However if these are accidentally scratched the shiny coating comes off revealing a not so shining surface beneath. Beneath मतलब के अंदर। तो देखोगे मान लो कभी स्क्रैच लग गया तो वहाँ पर वो शाइनी सरफेस हट जाएगा और देखोगे कि एकदम वो ख़राब सा सरफेस ऊपर आ जाएगा। तो भाई ये क्या है, है ये कि एक लोहे का सरफेस था, उसके ऊपर Electroplating कर दिया गया तो उसके ऊपर चमकदार सरफेस को चढ़ा दिया गया और जब वो चमकदार सरफेस हट जाता है तो उसके नीचे जैसा लोहा था वैसा देखने को मिलता है और वो कभी-कभी जंग भी उसमें लग जाता है। You might have also seen women seeing ornaments which appears to be made of gold. तो तुमने देखा होगा कि जो लेडीज़ हैं वो बहुत सारे ऑर्नामेंट्स यानी गहने को जब पहनती हैं या खरीदती हैं तो तुमने देखा होगा कि वो बहुत सस्ती गह-, सस्ते गहने होते हैं जो कि एकदम सोने के जैसा चमकदार होते हैं। लेकिन तुम जानते हो कि वो जो सस्ते गहने होते हैं वो सोने के होते नहीं हैं। However with repeated use the gold coating wear और वियर्स ऑफ। तो उसमें क्या होता है, कुछ कुछ ऐसे गहने होते हैं जैसे कि चांदी के गहने होते हैं, उसके ऊपर सोने का पानी चढ़ा दिया जाता है, यानी कि सोने का उस पर परत चढ़ा दिया जाता है और धीरे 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 वो परत जैसे ही हटेगा तो देखोगे कि गोल्ड कोटिंग क्या हो जाएगा, हट जाएगा। वियर्स ऑफ मतलब क्या होगा, धीरे धीरे वो ख़राब होता चला जाएगा। और सिल्वर यानी कि चांदी के ऊपर यदि उसको चढ़ाया गया तो चांदी तुमको दिखने को मिलेगा, कोई दिक्कत नो। यानी कि यहाँ पर हम लोग सीख रहे हैं कि एक मेटल के ऊपर दूसरे मेटल का यहाँ पर क्या चढ़ाया गया है, परत चढ़ाया गया है। In both these cases a metal has a coating of another metal, यानी कि एक मेटल के ऊपर दूसरे मेटल का क्या है, कोटिंग है। वर्ड याद रखो, कोट किया जाता है, कोटिंग चढ़ाया जाता है। Do you wonder how a layer of one metal can be deposited on top of another, another? Well, let's try to doing. तो ये तो बाद में करेंगे, पहले तो ये देखो इसी को यहाँ पर कहेंगे कि यही क्या है, Electroplating है, जहाँ पर एक मेटल के परत को दूसरे मेटल के ऊपर चढ़ा दिया जाता है, यही क्या है तुम्हारा Electroplating है। अब देखो एक्टिविटी 14.7 दिखाया गया है। We will need copper sulphate and two copper plates of size around 10 centimetre into 4 centimetre. तो अब हम लोग को कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन चाहिए। कॉपर सल्फेट क्या होता है बच्चों, सी यू एस ओ फोर, ये होता है कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन। और दो कॉपर प्लेट्स चाहिए, इस तरीके से दो कॉपर प्लेट्स हम लोग ले सकते हैं, कॉपर का बना हुआ प्लेट्स है। Take 250 M L of distilled water, 250 M L distilled water लेना है। In a clean and dry beaker, एक बीकर में ये सारा चीज़ हम लोग को क्या कर लेना है, ले लेना है, है ना। Dissolve 2 teaspoon of copper sulphate in it, पानी में 2 टीस्पून क्या करना है, कॉपर सल्फेट को डाल देना है। Add a few drops of dilute sulphuric acid to copper sulphate solution, और इसमें कुछ डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि एच टू एस ओ फोर, ये एसिड होता है, इसको भी क्या कर देना है, उसमें डाल देना है to make it more conducting. तो ऐसा क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है कि भाई यहाँ पर एच टू एस ओ फोर यानी सल्फ्यूरिक एसिड क्यों डाले हैं, ताकि यहाँ पर ज़्यादा सॉल्यूशन को कंडक्टिंग बनाया जा सके, इससे electricity का प्रवाह अच्छे से हो, इसलिए यहाँ पर एच टू एस ओ फोर भी डालते हैं। तो दोनों चीज़ डाल दिया, C U S O four copper sulphate डाला और एच टू एस ओ फोर भी डाला। Clean copper plates with sand paper, copper जो प्लेट्स हम लोगों को डालना है, जो हम लोगों ने लिया, उसको साफ कर लेना है पहले। Now rinse them with water and dry them, और उसको क्या करना है, पानी से धो करके साफ कर लेना है पानी से। Connect the copper plates to the terminals of battery and immerse them in copper sulfate solution. अब क्या करना है, देखो यही है व्यवस्था की कॉपर प्लेट्स ले लिए हैं, दो कॉपर प्लेट्स ले लिया, यहाँ कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन डाल दिया, ठीक है। कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन क्या हुआ, कॉपर सल्फेट प्लस वाटर इसमें डाला गया है, और इसको हम लोगों ने इलेक्ट्रोड्स, यही हमारा इलेक्ट्रोड्स की जैसा हो गया, और इसको हम लोगों ने प्लस और माइनस से बैटरी में जोड़ दिया, और ये तार है, ये वायर है, ठीक है ना, ये समझ गए। इस तरीके से allow the current to pass. अब ये व्यवस्था लगा दोगे, यहाँ स्विच लगा दोगे, स्विच ऑन करोगे तो करंट पास होना शुरू हो जाएगा, स्विच ऑफ करोगे तो करंट पास होना बंद हो जाएगा। तो यहाँ 15 मिनट तक करंट को पास कराने के लिए बोल रहा है। Now remove the electrode from the solution and look at them carefully. Do you find any difference in any one of them? Do you find a coating over it? What colors is the coating? Note down the terminal of the battery with which these electrodes is connected. तो बहुत सारी बातें यहाँ पर बोली गई हैं। क्या बोला गया है कि क्या तुमने ये जो इलेक्ट्रोड्स को खोल करके देखा तो इसमें कुछ चेंज मिला और किस प्रकार का कोटिंग तुमने देखने को मिला। तो यहाँ देखो लिखा हुआ है, When electric current is passed through the copper sulfate solution, जब electricity पास किया गया CuSO4 solution से, तो कॉपर सल्फेट डिसोसिएट, तो कॉपर सल्फेट डिसोसिएट हो गया Cu2 plus ion बनाएगा, SO4 minus minus ion बनाएगा, ठीक है। The free copper gets down to the electrode connected to the negative terminal, और जो ये जो कॉपर फ्री हुआ उसमें से वह कहाँ चला गया, negative terminal of the battery and gets deposited on it. यानी कि जो निगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से जो इलेक्ट्रोड जुड़ा हुआ था, यहाँ से कॉपर इसके ऊपर क्या हो गया, डिपॉजिट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, डिपॉजिट होना शुरू हो जाएगा। But what about the loss of copper from the solution. अब देखो, यानी कि कुल मिला के ये समझो कि कॉपर इधर से जाकर के क्वेश्चन आंसर भी पर करते जाएंगे कि कॉपर किस तरफ जमा होते गया, तो निगेटिव टर्मिनल से जुड़ा था उसके तरफ ये जु-, अ, जुड़ने लगा, यानी कि कॉपर यहाँ पर क्या हो गया, इसके ऊपर जमा होना शुरू हो गया। अब यहाँ पर कॉपर कहाँ से आ रहा है, तो ये जो था इससे कॉपर निकल करके इसमें आना शुरू होगा, सॉल्यूशन में आना शुरू होगा। सब बात समझ रहे हो। From the other electrode a copper plate, then equal amount of copper get dissolved in the solution. यानी कि एक ये प्लेट है, ये दूसरा प्लेट है, तो ये पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा है, ये निगेटिव टर्मिनल से जुड़ा है। यहाँ से कॉपर जो है निकल के सॉल्यूशन में आ गया, ठीक है, सॉल्यूशन में आ गया। ये जो प्लेट है इससे कॉपर निकलते जा रहा है और ये कॉपर सॉल्यूशन में आया और सॉल्यूशन से जो कॉपर है इसके ऊपर क्या होता है, जमा होते जाता है, यानी इसके ऊपर कोटिंग चढ़ते जाएगा कॉपर का। अब यह कॉपर के जगह कोई दूसरा चीज़ रखा होता ठीक है, तो उस वो डिसॉल्व होकर यहाँ आता और इसके ऊपर उसका कोटिंग चढ़ता जाता, यानी ये क्या हो रहा है, धीरे धीरे कम होगा और ये धीरे धीरे क्या होगा, बढ़ेगा। ठीक है, इस प्रकार से निगेटिव टर्मिनल की ओर क्या होगा, ये जो कॉपर है वो बढ़ेगा और पॉजिटिव टर्मिनल की ओर है वो क्या होगा, घटेगा। तो जो पॉजिटिव टर्मिनल वाला है उसी को कहते हैं एनोड बच्चों, और जो निगेटिव टर्मिनल वाला उसी को क्या बोलते हैं, कैथोड। यानी कैथोड की ओर जो है कॉपर जमा होते जाएगा और एनोड की ओर क्या होगा, जो कॉपर है वो घटता चला जाएगा। इस सब बातों को याद रखना है। Loss of copper from the solution is restored and the process continues. ठीक है, यानी कि सी यू एस ओ फोर इसमें था ना, तो इसमें से सी यू जो है यहाँ चला जाएगा। अब ये सी यू की कमी होती जा रही है तो वो कहाँ से आएगा, यहाँ से आ रहा है, यहाँ से आ रहा है, फिर ये यहाँ से यहाँ जमते जा रहा है। समझ गए सारा बात। This means that copper gets transferred from one electrode, यानी एनोड से, एनोड से किधर चला गया, कैथोड की ओर, यानी कि पॉजिटिव से निगेटिव की ओर। तो इलेक्ट्रोड दो प्रकार का हो गया, एक हो गया एनोड और दूसरा क्या हो गया, कैथोड। समझ गए। The process of depositing a layer of any desired metal on another material by means of electricity is called electroplating. तो ये Electroplating का जैसे मैंने बताया था डेफिनेशन पूछेगा। तो एक मटेरियल, यहाँ मेटल हम लोगों ने वो पढ़ा था वहाँ, यहाँ पर मटेरियल अब बोल रहा है, ठीक है, तो मटेरियल ही वर्ड यूज़ करो, ठीक है। तो एक मटेरियल का दूसरे मटेरियल के ऊपर electricity के द्वारा परत लेयर चढ़ाने को ही हम लोग क्या कहते हैं, उसी को हम लोग क्या कहेंगे, उसी को हम लोग कहेंगे डिपॉजिटिंग, डिपॉजिट करना, चढ़ाना, लेयर को चढ़ाना, उसी को कहेंगे Electroplating. It is one of the most common application of chemical effects of electric current. तो now question will arise कि chemical effect of electric current का एक एप्लीकेशन बताइए, तो आंसर क्या है, Electroplating. समझ गए, सारा क्वेश्चन आंसर मैं बताते चल रहा हूँ। एग्जाम में जो भी पूछ देगा बस ध-, झट से जा करके लिख देना। Electroplating is a very useful process. It is widely used in industries for coating metal objects with a thin layer of different metals. तो क्वेश्चन पूछेगा, what are the application of electroplating, what are the uses of electroplating, write down some uses of electroplating. तो सबका आंसर इसी तरीके से लिखना। देखो, the layer of metal deposited has some desired property with which the metal of the object lacks. ठीक है, जैसे कि मान लो किसी ऑब-, जैसे मान लो चांदी है, चांदी के ऊपर हम लोग सोने का पानी, एयू का पा-, सोने का पानी क्यों चढ़ाएँगे, ताकि वो खूबसूरत लगे, सुंदर दिखे। यानी चांदी में वो कमी था, वो प्रॉपर्टी क्या था, कम था।
फॉर एग्जाम्पल, अब देखो एक और एग्जाम्पल दिया है, जैसे chromium plating is done on many objects such as car parts, bath tap. जो तुम देखोगे कि घरों में हमारा जो नल लगा होता है उसमें भी देखोगे कि एकदम चमकदार नल होता है, ठीक। कार के बहुत सारे पार्ट्स में चमकदार होते हैं, kitchen gas burners, bicycle hand handle bars होता है, व्हील रिम होता है, इन सब में क्रोमियम का लेयर चढ़ा होता है। तो वो क्या करता है, उसको बहुत खूबसूरत भी बनाता है, उसको जंग लगने से भी क्या करता है, बचाता है। Chromium has a shiny appearance, सबसे पहला तो इसका शाइनी अपीयरेंस है, बहुत चमकदार खूबसूरत दिखेगा। It does not corrode, और साथ ही इसमें कोरोजन नहीं होता। अब कोरोजन क्या होता है बच्चों? कोरोजन मतलब कि जब मतलब हमारा जैसे लोहा है, तो लोहा या फिर कुछ अदर मेटल्स हैं, वो उनको जब खुला वातावरण में छोड़ दोगे तो वो बहुत सारे चीज़ों के संपर्क में आकर उससे केमिकल रिएक्शन करते हैं और उनका परत खराब होना शुरू हो जाता है, जिसके कारण वो वे क्या होते हैं, इरोड होना शुरू हो जाते हैं, खराब होना शुरू हो जाते हैं। इसी प्रोसेस को कोरोजन हम लोग बोलते हैं। जैसे तुमने देखा होगा लोहा में जंग लग जाएगा और वो खराब होगा, तो उसको बोलते हैं लोहे का कोरोजन, समझ गए। तो अब क्रोमियम का एकदम शाइनी सरफेस चढ़ा, क्रोमियम का परत उस पर चढ़ा देंगे, लेयर चढ़ा देंगे, डिपॉजिट कर देंगे, तो वो तो पहले शाइनी हो जाएगा, एकदम चमकदार चमाचम खूबसूरत भी हो जाएगा, और दूसरा इसमें कोरोजन भी नहीं होगा। इट रेजिस्ट स्क्रैचेस, और इसमें स्क्रैचेस भी नहीं लगेंगे, तो इतना सारा फायदा हो गया। However, chromium is expensive and it may not be economical to make the whole object out of chromium. तो भाई तुम पूछ बोलोगे कि भाई पूरा चीज़ क्रोमियम का ही बना दो, क्यों लोहे का बनाओगे, उसके ऊपर क्रोमियम का परत चढ़ाओगे? तो इसका आंसर है भाई क्रोमियम तो बहुत महंगा है। So the object is made from a cheaper metal and only a coating of chromium over it is deposited. तो क्रोमियम महंगा है तो देखो साइंटिस्ट लोग तो दिमाग लगाता है ना, तो Electroplating करेगा, Electroplating करके जो सस्ता लोहे का यूज़ करेगा या फिर अदर मटेरियल का यूज़ करेगा, उस पर क्रोमियम का लेयर चढ़ा देगा, बात खत्म। ज्वेलरी मेकर्स इलेक्ट्रोप्लेट, इलेक्ट्रो, देखो यहाँ क्रोमियम का सब में लेयर चढ़ाया हुआ है, दिख रहा है ना तुम्हें कितना चमचम हुआ चमकदार दिख रहा है। Silver and gold on less expensive metals, तो जो ज्वेलरी मेकर होते हैं वे सिल्वर का और गोल्ड का क्या करते हैं, लेयर चढ़ाते हैं। These ornaments have the appearance of silver और gold but are much less expensive. इस प्रकार से यदि तुम्हारे पास पैसा नहीं है कि गोल्ड खरीद सको, जैसे कि बहुत जो डिज़ाइनदार और बहुत बड़े बड़े गहने होते हैं ना, वो तो बहुत महंगे होंगे, पाँच लाख छः लाख के मिलेंगे। और तुम जब गोल्ड प्लेटेड सिल्वर खरीदोगे तो तुमको पाँच हज़ार में मिल जाएगा। तो इस प्रकार से देखो कितना सस्ता हो गया और लुक आहा लगेगा कि गोल्ड ही पहना हुआ है। Tin cans used for storing food are made by electroplating tin into iron. अब देखो यहाँ से भी क्वेश्चन है कि जो टीन का कैंस होता है जिसमें हम लोग कोका कोला वगैरह पीते हैं, बहुत सारे सामान भी रखे जाते हैं, तो वो कैसे बनता है कि आयरन के ऊपर टीन का कोटिंग होता है। Tin is less reactive than iron. Question पूछेगा कि कौन ज़्यादा रिएक्टिव है। टीन क्या है? एक धातु है, तत्व है, आयरन से कम रिएक्टिव होता है। Thus food does not come into contact with iron and is protected from getting spoiled. यानी कि यदि इसमें फूड को रखेंगे टीन कैंस में तो है तो वो लोहे का, लेकिन उसके ऊपर टीन का कोटिंग है तो उससे फिर जो खाना है वो ख़राब नहीं होगा, स्पॉइल नहीं होगा। Iron is used in bridges and automobiles to provide strength. However iron tends to corrode and rust. जानते ही हो कि आयरन में क्या होगा, रस्ट लग जाएगा, कोरोजन हो जाएगा। So coating of zinc is deposited on iron to protect it from corrosion and forming rust. तो उसके ऊपर जिंक का एक परत चढ़ा देते हैं, ठीक है, आयरन के ऊपर जिंक का परत चढ़ा देंगे जिससे कि क्या होगा, उसमें जंग नहीं लगेगा। In the electroplating factories, the disposal of the usual conducting solution is, is a major concern. It is a pol-, uh, polluting waste and there are specific disposal guidelines to protect the environment. अब देखो Electroplating फैक्ट्रीज जो है जहाँ पर disposal of used conducting solution, जो कंडक्टिंग सॉल्यूशन है, जैसे कि यहाँ पर कंडक्टिंग सॉल्यूशन क्या था, H two S O four था, ठीक है, तो ऐसे ही जो नहीं C U S O four था, यहाँ पर कंडक्टिंग सॉल्यूशन क्या था, C U S O four, H two S O four नहीं था, C U S O four था। तो जो कंडक्टिंग प्रोडक्ट है उसका डिस्पोजल कैसे करना चाहिए वो भी एक कंसर्न है, यानी कि चिंता का विषय है। अरे वाह क्या बात है, हमारा चैप्टर यहाँ समाप्त है। तो बच्चों यदि और कोई चैप्टर पढ़ना है तो ज़रूर तुम बताना। प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिले, तो सारे चैप्टर्स ऐसे ही पढ़ो, शेयर करो, लाइक करो और कमेंट ज़रूर करके बताना कि कैसा लगा। तो मैं मिल रहा हूँ तुमसे नेक्स्ट चैप्टर में। धन्यवाद।